जय मां मातंगी मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ ये बहुत ही धमाल का वीडियो है, क्योंकि यह वीडियो की बहुत सारे लोग प्रतीक्षा कर रहे थे, क्योंकि मैंने पहले कहा था कि इस विषय पर मैं वीडियो बनाऊंगा। और आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसका कोई भी प्रयोग कर सकता है, पुरुष भी कर सकते हैं, महिलाएं भी कर सकते हैं, माता बहनें सब कर सकते हैं, इसका कोई दिक्कत नहीं है। बच्चे भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। बच्चे 10 साल से ऊपर के जो बच्चे होंगे वो इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब आज का जो विषय है वो मैं आपको बताने से पहले आपको बता दूं, वीडियो स्किप करके ना देखें, क्योंकि अगर आप स्किप करके देखेंगे तो आप इस प्रयोग को बराबर से नहीं कर पाएंगे और उसका आपको लाभ नहीं मिलेगा। वीडियो ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे और फिर इसका प्रयोग करेंगे। इस प्रयोग को करने के लिए आपको लगेगा कोई भी एक कांच का बोतल या कांच की बरनी। अब बोतल कितनी बड़ी लगेगी वो आपके ऊपर। अगर आप 1 लीटर तेल बना रहे हैं तो 1 लीटर तेल जिस बोतल में बैठ जाए ऐसी बोतल चाहिए। अगर आप 5 लीटर तेल बना रहे हैं तो 5 लीटर जिस बर्तन में, जिस कांच के बर्तन में 5 लीटर तेल बैठ जाए ऐसा बर्तन चाहिए। और याद रखिएगा आपको इसमें कुछ चीज़ें मिलानी है, वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन जो आप बर्तन लेंगे या जो कांच की बोतल लेंगे वो ऐसी बोतल होनी चाहिए जिसके अंदर हवा पास नहीं होनी चाहिए, मतलब अंदर हवा नहीं जानी चाहिए या बोतल के अंदर की जो गैस है वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए। इस तरह की आपको जो भी बर्तन है या बोतल है वो इस तरह का लेना है, यानी अच्छे से पैक होने वाला। उसमें आप प्लास्टिक लगा के भी अच्छे से पैक कर सकते हैं, ठीक है। अब आपका एक हो गया बोतल। उसके बाद आपको लगेगा तिल का तेल। इसमें जो मुख्य चीज़ है वो है तिल का तेल। मान लीजिए 1 लीटर अगर आप तिल का तेल ले रहे हैं तो 1 लीटर में आपको 50 ग्राम जो है आपको मिलाना होगा सरसों का तेल। कितना? 50 ग्राम सरसों का तेल, 50 ग्राम नारियल का तेल मिलाना है 1 लीटर में। उसमें आपको डालना होगा लगभग जो है 50 ग्राम लौंग, और आपको डालना है उसमें 50 ग्राम इलायची। कौन सी वाली? बड़ी इलायची, छोटी इलायची नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आप हरी वाली डाल देंगे। जो मसाले में बड़ी इलायची आती है वो इलायची डालना है। और इसमें डालना है नीम की जड़ी, और इसमें आपको क्या मिलाना है? कपूर। मतलब पूरे जो 1 लीटर तेल में आपको जो छोटी जो कपूर की जो वड़ी आती है आपको 3 कपूर डालना है, सिर्फ 3 छोटे छोटे जो कपूर आते हैं ना दाने, 3 दाने इसमें कपूर के डालना है। बस ये आपका सामग्री हो गई तैयार। अब इसका प्रयोग कैसे करना है वो आप समझ लीजिए। इस तेल को जो है आप इसमें जो मैं मंत्र बता रहा हूँ उस मंत्र से अभिमंत्रित करना है। कितने बार? 31 बार मंत्र पढ़ना है, अभिमंत्रित करना है। मतलब एक बार मंत्र पढ़ोगे, एक फूक मारोगे तेल पे, फिर एक बार मंत्र पढ़ोगे, फिर एक फूक मारोगे इस पे। हाँ, और एक चीज इसमें भूल गया, नागर मोथा। नागर मोथा करके आता है, आपको नागर मोथा भी इसमें मिलाना है 50 ग्राम, ठीक है। 50 ग्राम नागर मोथा भी इसमें आप डाल दोगे।
और इस तेल को अभिमंत्रित करोगे। एक बार मंत्र पढ़ोगे, एक बार फूक मारोगे, ऐसा इकतीस बार आपको करना है। उसके बाद इस बोतल को खुला छोड़ देना है एक दिन के लिए, पूरे 24 घंटे के लिए इस तेल को खुला छोड़ देना है। इसको आपको कुछ ढकना नहीं है। हाँ, अगर आप चाहे तो इसके ऊपर छन्नी रख सकते हैं, मतलब जाली रख सकते हैं, मतलब कपड़ा ना ढके, जाली आप रख सकते हैं, हवा पार होनी चाहिए इसमें से। बनाने की प्रोसीजर जो है वो ध्यान से सुनेंगे, जैसा मैं बता रहा वैसा ही करेंगे। मतलब अब ये जो तेल आपने अभिमंत्रित किया है इसको 24 घंटे के लिए छोड़ देना है। इसमें आपको कपड़े से नहीं ढकना है या कोई थाली वाली नहीं रखना है, आप जाली रख सकते हैं इसके ऊपर ताकि कीड़े वीड़े ना गिरे, इसलिए। अब 24 घंटे आपने रख दिया, 24 घंटे के बाद वापस से आपको जो है इस तेल को फिर से अभिमंत्रित करना होगा 31 बार। और 31 बार अभिमंत्रित करने के बाद आप क्या करेंगे, एक बूंद आप जल लेंगे, एक बूंद जल लेंगे, उसके ऊपर गुलाब का इत्र लेंगे एक बूंद, और वो उंगली पर रख के एक बार मंत्र पढ़ेंगे, यही वाला, फूक मारेंगे और उस तेल में मिला लेंगे हाथ से। उसके बाद इस तेल को बोतल में भरना है और बोतल में भरने के बाद इसको अच्छे से पैक कर देना है। और पैक करने के बाद इस बोतल को आपको तीन दिन के लिए धूप में रखना है। कितने दिन के लिए? तीन दिन के लिए आप धूप में रखेंगे। अब तीन दिन धूप में रखने के बाद रात में घर में ले लेंगे, शाम में, है ना, दिन भर धूप में रखा, शाम में घर में ले लिया। याद रखिए इसका ढक्कन खोलना नहीं है, ढक्कन पैक ही रहेगा ये पूरे प्रोसीजर होने तक अब, ठीक है। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, तीन दिन जब आपने धूप में रख लिया उसको, तीन दिन हो गए। अब उसके बाद आपको घर में या आपका जो आंगन होगा ऐसी कहीं पर भी जहाँ पर मट्टी हो, उस जगह पे आपको गड्ढा खोदना है। गड्ढा कैसे खोदना है, ज़्यादा गहरा गड्ढा नहीं खोदना है, आपको सात इंच लगभग का गड्ढा खोदना है, सात इंच का, ठीक है। सात इंच का आप गड्ढा खोदेंगे। गड्ढा खोदने के बाद आप उसके नीचे में जो है स्पंज वगैरह बिछा देंगे। जैसे आपने सात इंच का गड्ढा खोदा, उसके अंदर आप स्पंज या कोई कपड़ा बिछा देंगे, ठीक है। और उसको पानी से अच्छा सा भिगा देंगे, मतलब उस गड्ढे में आप पानी भर देंगे और थोड़ा पानी नीचे जाने देंगे। उसके बाद आप बोतल रख देंगे और बोतल रखने के बाद उसके ऊपर मट्टी से पूरा पैक कर देंगे। और अब आपको क्या करना है, रोज याद रखिए, रोज सुबह लगभग एक लीटर पानी उस जगह पे डालना है जहां पर आपने ये बोतल दफनाया हुआ है। और पानी कौन सा, कोई सादा पानी नहीं डालना है, इसी मंत्र से अभिमंत्रित करके डालना है। इस मंत्र को आप जल के ऊपर पांच बार अभिमंत्रित करेंगे, फूंक मारेंगे और उस जगह पे छोड़ेंगे जहाँ पे आपने बोतल दफना के रखा हुआ है। ऐसा आपको कितना दिन करना है, ग्यारह दिन करना है।
याद रखिए, जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा ही आपको करना है। जो चीज़ें बताया है वो सारी सामग्री डालेंगे और इसी तरह से करेंगे। वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और फिर ही इसका प्रयोग आप लोग करिएगा। अब <coughs> इसको आपने दफना दिया, ग्यारह दिन आपके पूरे हो गए। अब दो दिन आपको पानी नहीं डालना है। ग्यारह दिन के बाद बारहवें दिन पानी नहीं डालना है, तेरहवें दिन पानी नहीं डालना है, उसको वैसे ही रहने देना है। और पंद्रहवें दिन भी पानी नहीं डालना है। पंद्रहवें दिन आप क्या करेंगे, इसको पंद्रहवें दिन शाम में आप इस बोतल को निकालेंगे बाहर। और बोतल को निकालने के बाद इसको आप अपने सर में लगा सकते हैं। अगर मान लीजिए जिसके सर के बाल झड़ रहे हैं तो अगर ये तेल लगाना चालू करेंगे तो बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। हाँ, जिसके बाल झड़ रहे हैं तेजी से वो तो बंद हो जाएंगे, लेकिन जो झड़ चुके हैं बाल वो वापस नहीं आएंगे। लेकिन जो बाल झड़ रहे हैं वो झड़ना रुक जाएंगे और घने और मजबूत बनेंगे आपके बाल। ठीक है, मजबूत बन जाएंगे, जाड़े हो जाएंगे। बाल पतले हो गए तो जाड़े हो जाएंगे। लेकिन जो अगर आपके रोम छिद्र बुझे नहीं है, सर में जो रोम छिद्र होते हैं जिसमें से बाल उगते हैं, वो छिद्र अगर बंद नहीं हुआ है तो बाल भी आ जाएंगे, बाल भी उगेंगे। अगर रोम छिद्र बंद हो गए होंगे तो इससे केवल बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। जो बाल बचे हैं वो उसकी जड़ें मजबूत होंगी, बाल झड़ेंगे नहीं, बाल लंबे होंगे, तेजी से बढ़ेंगे, बाल मजबूत बनेंगे, जाड़े होंगे, ये होगा। लेकिन रोम छिद्र अगर बंद हो गए तो नए बाल नहीं उगेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए आपके बाल झड़ रहे हैं लेकिन रोम छिद्र जो है वो खुली है। रोम छिद्र का मतलब कैसा, देखिए कोई व्यक्ति अगर टकला बना के आता है तो उसके हर एक छिद्र दिखते हैं जिसमें से बाल उग रहे वो दिखाई देते हैं, मतलब उसके रोम छिद्र खुले हैं। अगर ऐसे आदमी के बाल झड़ भी जाते हैं और रोम छिद्र खुले हैं तो उसको बाल वापस आएंगे। रोम छिद्र बंद हो गए कैसे पता चलेगा, मतलब जहां पर आपके बाल झड़ चुके हैं वो स्किन जो है एकदम चमकीली हो जाए, चमकदार हो जाए, उसमें कोई छिद्र दिखाई ना दे, एकदम प्लेन चमकदार हो जाए, तो समझ लीजिए उस जगह के रोम छिद्र बंद हो चुके हैं। अब रोम छिद्र अगर बंद हो गए हैं तो उसका एक दूसरा प्रयोग है। मान लीजिए जो व्यक्ति पूरी तरह से टकला हो चुका है, उसके रोम छिद्र बंद हो चुके हैं, त्वचा जो है सर की चमकदार हो चुकी है, तो उसके लिए दूसरा प्रयोग है। उसके लिए क्या करना होगा, एक और प्रयोग है। वो प्रयोग से जो है एक बीज आती है, उसको मंत्रों से अभिमंत्रित करके घस कर उसका लेप उन सभी जगह पर लगाया जाता है जहाँ जहाँ बाल झड़ चुके हैं, स्किन चमकदार हो चुकी है, वहाँ पे लगाया जाता है। तो उससे क्या होता है, वो जितनी स्किन है वहाँ पे बारीक बारीक घमौरी जैसे फोड़े आ जाते हैं, बहुत सारे घमौरी, ऐसा लगेगा सर के ऊपर कोई इन्फेक्शन हो गया हो या बहुत सारी घमौरी हो गई हो, ऐसा होगा। और जो रोम छिद्र बूझ गए थे वो रोम छिद्र वो घमौरियों के माध्यम से खुल जाते हैं और उसके बाद फिर इस तेल का प्रयोग किया जाता है। तो जो बाल जो है पूरी तरह से झड़ चुके हैं उस जगह पे जो रोम छिद्र नए नए खुले हैं उस जगह पे ये तेल को लगाया जाता है, तो वहाँ से नए जो बाल है वो उगना चालू हो जाते हैं और इससे जो गंजापन है वो दूर होता है। आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे से ये जानकारी समझ गए होंगे। तो ये बहुत लाभकारी है, माता बहनों को बहुत ज़्यादा समस्या है आजकल, उनके बाल झड़ रहे हैं, तो इस प्रयोग को करिए। देखिए हर चीज़ आसान नहीं होती है ना, अगर आपको तकलीफ है तो मेहनत करना पड़ेगा, प्रोसीजर करना पड़ेगा, क्योंकि बाल एक ऐसी चीज़ है इंसान के शरीर में जो सौंदर्य का प्रतीक है। अगर किसी के शरीर में बाल ना हो तो उसका सौंदर्य पूरा खराब हो जाता है, चाहे वो कितना ही सुंदर क्यों ना हो, बाल ना होने से उसका सौंदर्य खराब हो जाता है। और माता बहनों को जो है उनका सौंदर्य ही जो है बालों के ऊपर होता है। अगर माता बहनों को बाल ना हो, बाल झड़ जाए, गंजापन आ जाए, तो तो सोचने लायक बात ही नहीं है, उनका सौंदर्य पूरी तरह से बिगड़ जाता है, खराब हो जाता है। तो देखिए अगर आपको ऐसी समस्या है तो इस प्रोसीजर से करिए, कोई महंगे तेल लेने की ज़रूरत नहीं है, एकदम सिंपल सा प्रोसीजर है। इसको करोगे ज़्यादा ज़्यादा हज़ार रुपये में आपका तेल बन जाएगा और पावरफुल तेल, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई इसका नुकसान नहीं है। और अगर इसको आप हमेशा भी लगाओगे तो आपके जो बाल है वो हमेशा मजबूत रहेंगे। रात को सोते टाइम लगा लिए, हफ्ते में एक बार लगा लिए, दो बार लगा लिए, रात को सोते टाइम लगा लेने का, सुबह उठ के नहा लेने का, हफ्ते में दो बार तीन बार भी इस तेल को लगाएंगे, प्रयोग करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। शुरुआत में जब आप इसका प्रयोग करोगे तो हर दो दिन में एक बार इस तेल को लगाना है, रात में लगा के सोएंगे, सुबह धो लेंगे। ऐसा आपको कितने दिन करना है, हफ्ते में हर दो दिन में एक बार लगाना है। मतलब आज लगाएंगे तेल तो फिर परसों लगाओगे, फिर परसों लगाया तो और फिर दो दिन बाद लगाओगे, यानी हर दो दो दिन के अंतर में लगाना है, ऐसा एक महीना करने का। एक महीने के बाद फिर जो है इसको हफ्ते में दो बार एक बार ऐसा आप लगा सकते हैं। तो इससे जो है लाइफ टाइम जो आपके बाल है वो मजबूत रहेंगे, बाल झड़ेंगे नहीं और आपका सौंदर्य जो है बरकरार रहेगा। और आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट करके बताएं। अगला वीडियो कौन से विषय पर बनाऊं ये भी कमेंट करके आप लोग बताएं, मैं ज़रूर आप लोगों के बताए हुए विषय पर वीडियो बनाऊंगा। लेकिन मैं आप सभी से एक बात कहना चाहता हूं कि अब मेरा जो उत्साह है वो कम होता जा रहा है। क्यों हो रहा है आप सोचिए, क्योंकि आप लोग मेरे वीडियो पर जो है लाइक नहीं कर रहे, कमेंट नहीं कर रहे, तो मुझे बुरा लग रहा है। आप लोग सिर्फ वीडियो देखकर चले जाते हो, लाइक नहीं करते। भाई एक लाइक करने में, एक कमेंट करने में क्या जाता है आपका, पैसा तो नहीं लग रहा है। एक कमेंट कर सकते हो, हमारे वीडियो कैसे है वो बता सकते हो, आप कब से हमारे साथ जुड़े हो ये बता सकते हो, आपको हमारे वीडियो में क्या अच्छा लगता है, हमारी कौन सी बात अच्छी लगती है, आपने हमारे कौन से वीडियो का प्रयोग किया, मंत्रों का प्रयोग किया जिससे आपको लाभ मिला, या आप हमारे साथ कैसे जुड़े, वो स्टोरी भी आप लिख सकते हैं। क्योंकि जब मैं खाली रहूँगा उस समय मैं आपके कमेंट ज़रूर पढ़ूंगा और आपके बताए हुए विषय पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते, लाइक नहीं करते, तो अब मुझे लगता है क्या किसके लिए वीडियो बनाऊं। तो अब मेरा मन जो है ना वो नाराज़ हो रहा है और वीडियो बनाने का मेरा मन नहीं कर रहा है। ऐसा लग रहा है अब ना बनाऊँ वीडियो आप लोगों के लिए, क्योंकि भाई आप लोग कमेंट नहीं करते, लाइक नहीं करते, फिर किसके लिए मैं वीडियो बनाऊँ। चलिए आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। फिर मैं मिलूंगा किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय मां मातंगी, जय मां छिन्नमस्ता।